ये दो आँखें सिर्फ वही देख सकती हैं, जो बहुतिक है। तीसरी आँख भीतर की ओर देखने के लिए हैं। आपकी वासना, आपकी इच्छा, कभी बाहर नहीं थी, वो सिर्फ अंदर ही थी। वासना का अर्थ है कि वो आपके भीतर एक अपूर्णता की भावना और किसी चीज की चाहा पैदा करती है। जब हम शिव कहते हैं, शिव शब्द तीसरी आँख का परियाय बन गया है। तीसरी आँख उसका ये मतलब है, ये दो आँखें बाहर देखनी के लिए हैं। ये दो आँखें आपको अस्तित्व की भौतिकता दिखा सकती हैं। ये दो आँखें सिर्फ वही देख सकती हैं जो भौतिक है। तीसरी आँख भीतर की ओर देखने के लिए हैं। वो आपके माथे पर नहीं खुलने वाली। तीसरी आंख भीतर देखने वाली आंख है लेकिन आपने कहानिया सुनी हैं शिव ने अपनी तीसरी आंख खोली और कामदेव को भस्म कर दिया भारत में प्रेम और वासना के देवता कामदेव हैं कामकार्थ है वासना जिसका आप सीधे सीधे सामना नहीं करना चाहते इसलिए आप उसे प्रेम बना देते हैं क्यूंकि आपको उसमें कुछ सुन्दर्ता चाहिए तो वो एक पेड़ के पीछे छिपकर शिव के दिल पर तीर चलाते हैं तीर होने लगता है और शिव थोड़ा परिशान हो जाते हैं फिर वो देखते हैं कि ये काम है यानि उनकी अपनी वासना उभर रही है फिर उन्होंने अपनी तीसरी आंख उग्र आंख खोली और काम को जला दिया वो पेड़ के पीछे छिपावा था मगर वो बस्म हो गया फिर शिव ने जले हुए काम की राख को अपने उपर लगा लिया कि मैंने इस चीज को सदा के लिए खत्म कर दिया है ये लोगों को सुनाई जाने वाली आम कहानी है मगर आप मुझे बताईए आपकी वासना आपके अंदर उठती है या पेड़ के पीछे नहीं आप पेड़ के पीछे जा सकते हैं ये दूसरी बात है मगर वो उठती कहा है आपके भीतर इच्छा बाहर नहीं मन रहाती ऐसा नहीं है कि एक सुन्दर स्त्री या एक सुन्दर पुरुष बैठा है तो आपकी इच्छा जाकती है क्यूंकि इच्छा काम आपके भीतर है इसलिए उन्होंने अपनी तीसरी आंग खोल कर अपने अंदर के काम को जला दिया उसे नहीं जो बाहर खड़ा है क्यूंकि वो कभी भी बाहर नहीं खड़ा था क्रिपया इस पर गौर कीजिए आपकी वासना आपकी इच्छा कभी बाहर नहीं थी वो सिर्फ अंदर थी तो उन्होंने अपनी तीसरी आंग खोली इस तरह नहीं अंदर की और फिर उन्होंने इस वासना को देखा जिसका दरसल मतलब है कि आपके अंदर कुछ पहलू है जो आपको अधूरा महसूस कराते हैं तो आप सोचते हैं कि आप किसी चीज का या किसी व्यक्ति के पीछे जाने पर ही पूरे होंगे वासना सिर्फ विपरीत लिंग की बात नहीं है शौपिंग भी वासना है क्यूंकि आपको किसी चीज के पीछे जाना होगा तब ही जीवन पूरा होगा हर इच्छा वासना है क्यूंकि उसके बिना मेरा अस्तित्व नहीं हो सकता मैं उसे चाहता हूँ क्योंकि जब मेरे पास वो होगा, तब ही ये पूरा होगा, वो कोई चीज हो सकती है, पद हो सकता है, ताकत हो सकती है, सेक्शुयलिटी हो सकती है, कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो क्या है, वासना का आर्थ है कि वो आपके भीतर एक अपूरनता की भावना और किसी चीज की पैदा करती है, जिससे आपको लगता है, अगर आपके पास वो नहीं हैं, तो आप अधूरे हैं, तो वो अपने अंदर के काम को जलाने का फैसला करते हैं, उन्होंने काम को जलाया, और फिर पसीने की जगह, उनके शरीर के छिद्रों से राख निकली, ये योगिक कथा है, आ अपनी तीसरी आँख खोल कर उसे जला दिया, फिर उस राख को लेकर अपने उपर लगा लिया, कहानी का योगिक आयाम ये है कि उनके भीतर काम जगा, उन्होंने अपनी तीसरी आँख खोली, उसे जलाया, और फिर धीरे धीरे राख उनके शरीर से निकलने लगी, जिसने उन्हें साफ साफ दिखाया कि सब कुछ खत्म हो गया। हर चीज जिसे आप खुद के रूप में जानते हैं उसे मरना चाहिए। जब मैं मृत्यू कहता हूँ, भौतिक मृत्यू नहीं है जो समस्या है। सवाल है हर उस चीज को खोना जिसे आप अभी मैं के रूप में जानते हैं। आपकी शक्सियत, आपकी पहचान। एक बार आप शारीरिक और मानसिक धांचे से परे एक व्यक्ति होना सीख लेते हैं। इसका आर्थ है कि आप मर चुके हैं। मृत्यू को जीने का यही मतलब है। तो अगर आप जानते हैं कि शारीरिक और मानसिक धांचों के बिना एक व्यक्ति कैसे बने। तो आप मृत्यू को जीते हैं। अगर आप मृत्यू को जीते हैं, तो आप अपने अस्तित्व में शाश्वत हैं। अब समय आ गया है कि आप मृत्यू को जीए ताकि आप अनंत काल तक जीवित रहें कि आप एक जीवित रहें